जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel VAP study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो आज हम आपको पढ़ाएंगे, आज का हमारा जो टॉपिक होगा क्या है, PROFIT AND LOSS. आगे बढ़ने से पहले आप सबसे पहले क्या करो, वीडियो को like करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करो, अपने जो भी जानने वाले उनके पास वीडियो भेजो, उसका लिंक भेजो, क्योंकि ज़्यादा से बच्चे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सके, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। हमने जो आपको अब तक पढ़ा दिया है, हमारे दो चैप्टर पूरे हो चुके हैं। फर्स्ट चैप्टर था हमारा जो हमने परसेंटेज आपको पढ़ाया था वो पूर्ण हो चुका है, उसके हमने प्रैक्टिस भी क्वेश्चन भी करा दिए थे आपको, जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए वे भी करा दिए, मिक्स जो थे। और जी रेशो एंड प्रोपोर्शनल हमने आपको पूरा करा दिया है। जो आज हमारा नया चैप्टर स्टार्ट होगा वो होगा हमारा क्या, PROFIT AND LOSS, यानी कि लाभ और हानि, PROFIT AND LOSS. ठीक है दोस्तों, जो आज हमारा चैप्टर चलेगा PROFIT AND LOSS, इसके बारे में हम अच्छे से आपको पढ़ाएंगे, तो आप ध्यानपूर्वक अच्छे से समझो PROFIT AND LOSS के बारे में। <clears throat> देखो जी, इसमें सबसे पहले एक चीज़ और समझ लो, जो PROFIT AND LOSS जो चैप्टर है, ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जो भारत में कोई भी एग्जाम हो लो, उसमें इस, इस चैप्टर से हर पेपर में क्वेश्चन आता है, तो आप इसको बहुत अच्छे से समझे। जैसे देखो सीजीएल, सीजीएल जो प्री होता है, सीजीएल का प्री जो, उसमें कितने 25 क्वेश्चन आते हैं मैथ के, 25 में से कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन हमारे PROFIT AND LOSS के आएंगे प्री में। इसके जो मेंस होता है हमारा, मेंस में 100 क्वेश्चन टोटल आते हैं, 100 में से कम से कम 2 से 9-10 क्वेश्चन तक PROFIT AND LOSS के हमारे मेंस में आते हैं। ऐसे सीडीएस में, रेलवे में, ग्रुप डी में, एनटीपीसी वगैरह और यूपीएसआई में भी इसका एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो दोस्तों आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ना। सबसे पहले इसमें कुछ टर्म होती है जो, जिसको हम आपको अच्छे से समझाएंगे। जैसे सबसे पहले आता है हमारा सीपी, यानी ये क्या होता है हमारा कॉस्ट प्राइस। सीपी यानी कॉस्ट प्राइस को हिंदी में क्या बोलते हैं, लागत मूल्य या क्रय मूल्य। जो हमारा कॉस्ट प्राइस होता है, इसको हम ये क्वेश्चन में सीपी लिखा भी आ जाता है या कॉस्ट प्राइस भी दे देते हैं, इसको लागत मूल्य भी आता है लिखा हुआ है, या क्या आता है हमारा क्रय मूल्य, इसमें से कुछ भी आ जाता है, <clears throat> कोई से भी दे देगा क्वेश्चन में। देखो कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य होता क्या है, सबसे पहले ये समझो। कॉस्ट प्राइस मतलब कॉस्ट प्राइस जो होता है, कोई चीज़ है आप मतलब कोई भी वस्तु है जिसको आप खरीद के लाए, जो वस्तु जितने रुपए में आप खरीद के लाए हो वो उसका क्या होगा, कॉस्ट प्राइस। या सपोज दैट मैंने एक टीवी खरीद लिया, बीस हज़ार रुपये में मैं टीवी लेकर आ गया, ठीक है जी, बीस हज़ार रुपये का मैं एक टीवी लेकर आया हूँ और मैंने एक हज़ार रुपये इसके जो हमारा लाने में खर्च हुए हैं, यानी कि जो इसका जो किराया लगा है उस पर खर्च हो गए, पाँच सौ रुपये इसमें केबल वगैरह का खर्च हो गए, और सौ रुपये मान लीजिए जो इसको सेट करने वाला, दो सौ रुपये जो सेट करने वाला आया था वो लेके चले गया। यानी कि जो टोटल ये होंगे हमारे कितने हो जाएंगे, टोटल हो जाएंगे हमारे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये। कितने, इक्कीस हज़ार सात सौ। जो टोटल इनकम कितनी आ जाए, टोटल कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगा हमारा, इक्कीस हज़ार सात सौ। तो किसी भी मतलब कॉस्ट प्राइस क्या हुआ, किसी जो जो भी वस्तु है ना उसको आप जितने रुपए में खरीदते हो उस पर जितना खर्च किया वो क्या होता है हमारा कॉस्ट प्राइस। इसी प्रकार आता है हमारा सेलिंग प्राइस, यानी कि जिसको हम सीपी बोलते, एचपी बोलते हैं। <clears throat> एचपी यानी सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्या होता है, जब कोई कोई आप सामान लेकर आए, वो खरीद के लेकर आए, खरीद के लाने के बाद आप उसको बेचते भी हो, यानी कि जिस मूल्य पर आप बेचोगे वो क्या होगा उसका विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्या होता है, यानी कि कोई भी चीज़ आप जब खरीद के लाते हो, खरीदने के बाद उसको बेचते भी हो, यानी कि जो जितने रुपए में आपने वो वस्तु बेची उसको क्या कहेंगे हम, विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य से हमारे मतलब तीन तरीके के इसमें केस बनते हैं। देखो जी, फर्स्ट है हमारा जब विक्रय मूल्य बड़ा होता है हमारा क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस है, यानी कि एचपी बड़ा है सीपी से। दूसरा केस बनता है जब एचपी हमारा छोटा होता है सीपी से। एक थर्ड केस जो बनता है हमारा क्या बनता है, जब एचपी और सीपी दोनों इक्वल हो। ये तीन केस बनते हैं जी हमारे। इनके बारे में आप समझो अच्छे से, देखो कैसे क्या क्या होगा इसमें। जब हमारा <clears throat> क्या सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से अधिक हो, जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से अधिक हो तो क्या होगा हमें, मानने की बात है, यदि मैं मान लेता हूँ कॉस्ट प्राइस हमारा पाँच सौ रुपये है, ठीक है जी, और सेलिंग प्राइस हमने मान लिया सात सौ रुपये। सेलिंग प्राइस कितना, सात सौ रुपये, यानी कि सेलिंग प्राइस अधिक है कॉस्ट प्राइस से। पहली वाली कंडीशन यही तो है, जब सेलिंग प्राइस बड़ा हो कॉस्ट प्राइस से तो उस टाइम पे क्या होगा, हमें क्या होगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट यानी लाभ होगा। ठीक है दोस्तों, जब हमारा कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस से यानी छोटा हो या सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से अधिक हो तो क्या होता है, हमें प्रॉफिट होता है। सेकंड केस क्या होता है हमारा, सेकंड केस है जब हमारा सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से छोटा हो तो वहां पे क्या होगा, हमें लॉस यानी क्या होगी, हानि।
और जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से के बराबर हो, जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस के बराबर हो तो हमें नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी ना तो लाभ होगा और ना ही हानि। यानी कि मानने की बात है, यदि मैं पाँच सौ रुपये की कोई वस्तु लेकर आता हूँ और पाँच सौ में बेच देता हूँ तो कोई ना तो हमें हानि हुई ना ही कोई लाभ हुआ। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, no profit and no loss. ये तीन कंडीशन बनती है। ठीक है दोस्तों, चाहे आप इनके एग्जांपल लेके यहीं से देख लो। <clears throat> ये फर्स्ट वाले के लिए तो ये हो गया था हमारा कॉस्ट प्राइस हमारा कितना पाँच सौ था, हमने कोई वस्तु खरीदी पाँच सौ रुपये की, बेच कितने में दी सात सौ रुपये में। तो जब पाँच सौ में खरीद कर सात सौ में बेचे तो हमें दो सौ रुपये का फ़ायदा हो गया। ये फर्स्ट वाली। अगर हम सेकंड का इसको देखते हैं, जब हमें हानि होती है, यदि मैं देख करता हूँ कि कोई वस्तु मैंने पाँच सौ रुपये की खरीद ली, कितने की, पाँच सौ रुपये की खरीदी, और वो बेच कितने में दी, चार सौ रुपये में। तो हमें यहाँ पे क्या हुआ भाई, खरीदी तो पाँच सौ रुपये की थी, बेच कितने में, चार सौ रुपये में, तो हमें सौ रुपये क्या होगी, हानि होगी। तो यहाँ से हमारी ये वाली कंडीशन हो जाएगी। और यहाँ पे तीसरी में कंडीशन में क्या था, नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी कोई वस्तु का जो कॉस्ट प्राइस है वो पाँच सौ है, यानी पाँच सौ रुपये में खरीदी और सेलिंग प्राइस भी कितना, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये में ही बेच दी। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे भाई, पाँच सौ में लाए, पाँच सौ में बेच दी, तो ना तो प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये, ये जो कंडीशन हमने आपको बताई है, ये सब बताई है हमने रुपीज़ में, यानी पैसों में। आ, लेकिन क्वेश्चन में क्या होता है, सब चीज़ परसेंटेज में चलती है हमारी, तो अब इनको परसेंटेज में समझेंगे। आगे देखो, आगे आता है अब क्या, ये तो हमने रुपयों में सब सब चीज़ समझ ली, अब प्रतिशत में चलते हैं। हम प्रतिशत में कैसे करेंगे, जैसे सबसे पहले आता है हमारा प्रॉफिट परसेंट, यानी कि लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत हमेशा लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत हमेशा हम किस चीज़ पे निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस पर, यानी क्रय मूल्य पर। किसको बेस मानेंगे हम, क्रय मूल्य, ये आप याद रखना हमेशा। तो जो ये होता है हमारा, इसका जो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला जब निकालते हैं क्या होता है हमारा, कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य, और ये यहाँ पे क्या होता है हमारा, जितने रुपए का हमें फायदा हुआ हो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। ठीक है जी, इतने ये हमारा लाभ प्रतिशत के लिए हम इस फॉर्मूले का यूज करते हैं। या इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं क्या हम, यानी कि S P minus C P upon C P into one hundred, क्योंकि अभी हमने बताया था जो लाभ होता है क्या होता है हमारा, selling price minus cost price. ये क्या आ जाएगा हमारा यहाँ से, इस तरीके से हम इसको यूज कर लेंगे। इसी प्रकार हमारा क्या आता है, लॉस परसेंटेज, यानी कि लॉस प्रतिशत या लाभ सॉरी हानि प्रतिशत।
हानि प्रतिशत या लॉस परसेंट। ठीक है दोस्तों, तो इसका क्या होगा, अभी मैंने आपको बताया था लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत किस चीज़ पे गणना करते हैं हम, कॉस्ट प्राइस पर यानी क्रय मूल्य पर, और यहाँ पे लॉस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड परसेंट। ठीक है जी, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो आप C P minus S P upon C P into hundred percent. ठीक है दोस्तों, आप इसको इस तरीके से देख सकते हो। ये इनका यूज भी हम आगे करेंगे, ये फॉर्मूले है कुछ, इनको आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और आगे मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों देखो समझो कुछ, जैसे मैंने कोई वस्तु है उसका जो कॉस्ट प्राइस है पाँच सौ रुपये है, किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस कितना पाँच सौ और सेलिंग प्राइस कितना है हमने मान लिया सात सौ, यानी कोई वस्तु पाँच सौ रुपये में खरीद कर सात सौ रुपये में हमने बेच दी। तो हमसे पूछा गया कि, कि इस पर यानी कि जो पाँच सौ रुपये की वस्तु है जो सात सौ रुपये में बेच दी, हमें कितने प्रतिशत का लाभ हुआ या हानि हुई, ये हमसे इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कैसे करते हैं, यानी कि हमारे पास कॉस्ट प्राइस है, सेलिंग प्राइस है, हमने आपको फॉर्मूला से बताया था, आपको फॉर्मूला क्या था हमारा, यहाँ पे देखो पाँच सौ की खरीद कर सात सौ की बेच रहे हैं, तो हमें ऑब्वियसली पता लग गया कि प्रॉफिट ही हुआ है। तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालेंगे तो कैसे, प्रॉफिट परसेंटेज का यानी कि जो भी लाभ हुआ है बटे कॉस्ट प्राइस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, यानी कॉस्ट प्राइस कितना है हमारा, ये है हमारा पाँच सौ, और फ़ायदा कितना का हुआ है भाई पाँच सौ का ही खरीद कर सात सौ में बेच दी तो कितने का फ़ायदा, दो सौ का, तो यहाँ पे दो सौ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ये काट लो जो कट जाता है दो जीरो से दो जीरो, और ये पाँच चौक बीस, यानी कितना हो गया चालीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। लेकिन ये आ गया फॉर्मूले से, आप फॉर्मूला आपको याद है या नहीं है तो हम इसको आपको जो रेशो वाला मेथड होता है उससे भी समझाएंगे, क्योंकि हमें अपना टाइम बचाना होता है। रेशो का यूज हम ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे PROFIT AND LOSS के चैप्टर में, हम फॉर्मूले बहुत ही कम यूज करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे समझेंगे। देखो आप कैसे कर सकते थे इसको हम दूसरे तरीके से, इन दोनों का कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो ले लो, इन दोनों का रेशो आ जाएगा हमारा, यानी कि दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यहाँ कितना पाँच रेशो सात, यानी कोई वस्तु हमने पाँच की खरीद के सात में बेच दी तो कितने का फायदा दो का, कितने पर पाँच पर, यानी कि दो बटे पाँच मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। इसको यहाँ से सोल्व करेंगे तो ये कितना बीस और बीस दूनी चालीस। तो आप इस तरीके से भी ये कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम इनका इस यानी कि जो रेशो वाला मेथड है इस तरीके से उसका यूज करेंगे। अब देखो आगे कुछ और आते हैं हम।
जो आगे अब देखो, अब कुछ चीज़ यहाँ तक ये तो होगी सिंपल सिंपल चीज़, अब आते बढ़ते हैं हम थोड़ा आगे, यानी कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस, इनके बारे में समझो। कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस, यानी किसी वस्तु का जो, किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस हमने कितना मान लिया, पाँच सौ रुपये मान लिया। किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस पाँच सौ रुपये है, यानी कोई मानने की बात है, मैं जो टी शर्ट पहन रहा हूँ, इस मेरी एक कंपनी है, इसको बनाने में मुझे पाँच सौ रुपये का मतलब कीमत लगी है, पाँच सौ रुपये खर्च किए मैंने इसको पूरी सेटअप करने में, इसके बनाने के लिए। और मैंने क्या किया, इस पर कुछ पैसे मतलब बढ़ाकर अंकित कर दिए, यानी कि पाँच सौ की जगह कितने कर दिए मैंने, सात सौ रुपये। ठीक है जी, इसका जो मार्क प्राइस यानी कि इस पर स्टिकर लगाया और खुंटी पे टांग दी, कितना, सात सौ रुपये मैंने कि आओ और ख़रीद के ले जाओ सात सौ रुपये की। ठीक है दोस्तों, तो जो हमारा कॉस्ट प्राइस पाँच सौ है और मार्क प्राइस कितना, अंकित मूल्य कितना कर दिया, एमपी क्या होता है हमारा मार्क प्राइस। ठीक है जी, ये क्या होता है हमारा मार्क प्राइस या अंकित मूल्य, मार्क प्राइस या अंकित मूल्य। तो कॉस्ट प्राइस कितना है पाँच सौ और मार्क प्राइस कितना सात सौ। तो यहाँ से हमें कितना मार्क, जो यहाँ से हमें देखो ये कितने का अंतर हो गया इसमें दो सौ का, यानी कि जो जो ये टू हंड्रेड आया ये क्या होगा हमारा मार्कअप होता है। हिंदी में भी इसको हम मार्कअप ही बोलेंगे, इंग्लिश में भी ये क्या होता है मार्कअप। यानी कि अगर किसी वस्तु का जो कॉस्ट प्राइस है कितनी है पाँच सौ और उसका जो एमपी यानी कि क्या मार्क प्राइस कितना है सात सौ, तो हमें कितना मार्कअप हुआ है, कितना टू हंड्रेड रुपीज़ का, यानी कि जो ये टू हंड्रेड आया ये क्या हो जाएगा हमारा मार्कअप, क्या हुआ हमारा मार्कअप। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे ये सिंपल सा मार्कअप रूप में आ गया, इसको हम परसेंटेज में भी निकालते हैं। तो मार्कअप परसेंटेज कैसे निकालते हैं, जो मार्कअप परसेंटेज होता है उसको भी हम किस पे निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस पर ही। यानी जो मार्कअप होगा हमारा, मार्कअप क्या आ जाएगा, यानी जितने रुपए का भी हमें यहाँ पे मार्क हुआ है, मार्कअप हुआ है, ये मार्कअप परसेंटेज निकालना ना हमें, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा mark up upon cost price, markup upon cost price multiply by hundred. यानी कि मार्कअप होता क्या है, मार्कअप जो होता है हमारा क्या, इनके एमपी मार्क प्राइस में से यदि मैं कॉस्ट प्राइस घटा देता हूँ तो हमारा क्या आ जाता है, मार्कअप आ जाता है। या तो एक फॉर्मूला इसका ये हो गया, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हो, या फिर आगे कैसे कर सकते हो मार्कअप, यानी कि मार्कअप क्या होता है हमारा, Mark price minus cost price upon cost price into hundred percent. ये हमारा यहाँ से मार्क प्राइस का फॉर्मूला प्रतिशत में भी आ जाए, यानी कि मार्कअप परसेंटेज अगर यदि हमें निकालनी है तो क्या हो जाएगा, markup upon C P into hundred या इसको M P minus C P upon C P into hundred percent. ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ेंगे, आगे देखो फिर तो आगे बढ़ते हैं। अब आगे और समझो कुछ चीज़ें, यानी किसी वस्तु का जो कॉस्ट प्राइस था वो हमने कितना मान लिया 500, उस पर अंकित मूल्य यानी कि जो मार्क प्राइस है, मार्क प्राइस कितना कर दिया हमने आठ सौ रुपये। ठीक है जी, कोई ग्राहक आया किसी दुकानदार के पास में, ठीक है, दुकानदार ने क्या करा, पाँच सौ रुपये की कोई वस्तु खरीद ली, खरीद कर मतलब यह कोई मैंने मैन्युफैक्चर कर ली कि कोई भी चीज़, और उसको उस पर जो मार्क प्राइस अंकित कर दिए, कितने कर दिए, आठ सौ रुपये। ठीक है जी, स्टिकर लगा दिया आठ सौ रुपये का। तो कोई ग्राहक आता है, अब हमने तो स्टिकर लगा दिया कि आठ सौ रुपये का हो और आठ सौ रुपये मतलब कोई भी ग्राहक आ जाओ और लेके चले जाओ कि आठ सौ रुपये की है। अब ये सब एक से थोड़ी होते हैं, जिसके पास पैसा होता है वो तो स्टिकर देखा और लेके चले गए, लेकिन जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग होते हैं बार्गिंग करने वाले इंडिया में सबसे ज़्यादा आपको पता है, तो क्या करेंगे वो आठ सौ रुपये की ना लेके कहेंगे यार नहीं आठ सौ रुपये की कोई गरीब बंदा होगा कि आठ सौ रुपये की मैं नहीं ले सकता, मुझे कुछ इस पर मतलब छूट दो या डिस्काउंट दो, मैं इसको इतने रुपये की नहीं ले सकता आठ सौ रुपये की। तो क्या करे कोई दुकानदार क्या करेगा, आठ मतलब आठ सौ रुपये की ना बेचकर उसने मान लिया सपोज that छः सौ रुपये की इस वस्तु को बेच दिया। यानी कि यहाँ सबसे पहले यहाँ पे क्या हुआ हमारा मार्कअप, ये मार्कअप हो गया, और फिर यहाँ हमने यानी कि यह यहाँ से हमने इसको मार्कअप हो गया, यानी पाँच सौ रुपये की चीज़ आठ सौ रुपये में ख़रीद ली, और फिर क्या कर दिया हमने इसको जो बेची आठ सौ रुपये का जो अंकित मूल्य था वो बेची कितने में हमने, हमने बेची है आठ सौ से कितने में, छः सौ में। यानी कि हमें यहाँ पे हमने क्या दे दिया, छूट दे दी, यानी डिस्काउंट दे दिया, छूट यानी बट्टा, कितने रुपए का बट्टा, आठ सौ रुपये का मार्क प्राइस था और कितने छः सौ रुपये में बेच दी, तो यानी कि हमने क्या कर दिया दो सौ रुपये का यहाँ पे छूट दे दी, यानी डिस्काउंट दे दी। तो यहाँ से एक चीज़ और समझ में आती है हमारी, डिस्काउंट। डिस्काउंट क्या होता है हमारा, यानी mark price minus selling price. Discount क्या होगा हमारी छूट यानी बट्टा मार्क प्राइस में से यदि हम सेलिंग प्राइस को घटा देते हैं तो हमारे जो भी छूट दी गई है वो निकल जाती है। ये तो डिस्काउंट रुपए में होगी। यदि हमें पूछना, ये तो देखो एक चीज़ हो रहा है, दुकानदार जो होते हैं वो कभी भी रुपए में नहीं देते कितने रुपए की, वो हमेशा कैसे देगा छूट कि तुम्हें दस परसेंट की, चलो दस परसेंट डिस्काउंट दे दिया, पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, इस तरीके से परसेंटेज में डिस्काउंट देते हैं हमेशा। तो इसका जो परसेंटेज, हम परसेंटेज डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, यानी डिस्काउंट परसेंटेज क्या होता है हमारा। हाँ, एक चीज़ और याद रखना कि डिस्काउंट परसेंटेज हमेशा किस चीज़ पर कैलकुलेट करेंगे हम, मार्क प्राइस पर। किस चीज़ पर, मार्क प्राइस पर। यानी कि डिस्काउंट परसेंटेज हम निकालते हैं किस चीज़ पर करते हैं, मार्क प्राइस पर।
डिस्काउंट इंटू हंड्रेड। ये हमारा फॉर्मूला होता है डिस्काउंट परसेंटेज का, यानी कि डिस्काउंट बटे एमपी इंटू हंड्रेड परसेंट। और डिस्काउंट ये इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, डिस्काउंट होता क्या है, यानी कि MP minus SP upon MP into hundred percent. ठीक है दोस्तों, यहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा, ये चीज़ आप समझ लो। आगे बढ़ते हैं, फिर आगे देखते हैं कुछ और। अब आगे को इस, इस में डिस्काउंट पर आपको एक मैं एग्जांपल देता हूँ छोटा सा, उसको समझो। यानी किसी वस्तु का जो मार्क प्राइस है, सपोज दैट एट हंड्रेड रुपीज़ है एंड सेलिंग प्राइस आठ हज़ार आठ सौ रुपये, तो उसका मार्क प्राइस है, सेलिंग प्राइस हमने मान लिया कितना है छः सौ रुपये। तो हमें यहाँ पे बताना है कि जो किसी भी ग्राहक को कितने रुपए का डिस्काउंट मिला है, यानी कि परसेंटेज में बताना कितने प्रतिशत डिस्काउंट मिला है। तो यहाँ का मार्क प्राइस कितना है हमारा आठ सौ और सेलिंग प्राइस कितना है छः सौ, यानी कितने रुपए की छूट दे दी। यदि रुपयों में बात करते हैं आठ सौ की छः सौ में बेच दी तो दो सौ रुपये की, यानी कि discount percentage discount upon M P into hundred, यही हमने आपको बताया है। यानी डिस्काउंट कितना दिया है दो सौ रुपये का रुपयों में अगर यदि बात कर रहे हैं, एमपी कितना है हमारा एट हंड्रेड इंटू ये हंड्रेड, तो दो जीरो से दो जीरो और यहाँ से कट जाएगा कितना पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी डिस्काउंट कितने प्रतिशत का दिया है पच्चीस प्रतिशत का हमने इसको डिस्काउंट दे दिया है। या आप इस तरीके से यदि फॉर्मूला याद है इस तरीके से कर लो, या आप इसका रेशो लेकर भी कर सकते हैं। रेशो से क्या करेंगे, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो ले लेंगे और रेशो से यानी कि दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल और ये भी कट जाएगा दो से चार बार और दो से तीन बार। अब यहाँ पे देखो कितने प्रतिशत, यहाँ में कोई मार्क प्राइस कितना था, ये वस्तु का मार्क प्राइस कितना हो गया चार रुपये और सेलिंग प्राइस कितना हो गया तीन, तो कितने रुपए के यहाँ पे छूट दे दी एक की, यानी कि कितने पर चार पर, प्रतिशत के लिए हंड्रेड बराबर एक बटे चार गुना सौ यानी कितना पच्चीस प्रतिशत। आप इसको डायरेक्ट रेशो से भी इस प्रकार कर सकते थे। ठीक है दोस्तों, तो मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच में जो संबंध आता है डिस्काउंट परसेंटेज का, इस तरीके से हम उसको कर लेते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखो, अब आगे बढ़ते हैं। आगे में क्या है, यदि किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस हमने कितना मर लिया पाँच सौ रुपये और मार्क प्राइस कितना हो गया इसका आठ सौ रुपये और हमने इसका जो सेलिंग प्राइस कर दिया कितना छः सौ रुपये। ठीक है जी, मार्क प्राइस कितना है आठ सौ, सेलिंग प्राइस छः सौ और कॉस्ट प्राइस कितना है पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये। तो हमें, हमें बताना है इस कंडीशन में कि हमें ओवरऑल कितने प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ है। इस तरह के क्वेश्चन भी हमारे बढ़ते बनते हैं पेपर में। देखो इस तरह के क्वेश्चन हम कैसे करते हैं। ओवरऑल प्रतिशत के लिए यदि हमें निकालना हो नेट परसेंटेज कितने, नेट परसेंट यानी कि जो हमें ओवरऑल कितने प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ है, यानी profit percent, net profit percent यदि हमें निकालना हो तो कैसे निकाल लेंगे। अब यहाँ से यहाँ तक देखो, ये कॉस्ट प्राइस से एमपी तक पहुँचने में यानी कि मार्कअप कितने रुपए का हो गया हमारा, तीन सौ रुपये का, ठीक है जी। और यहाँ से हमने कितने रुपए की छूट दे दी, दो सौ रुपये की। यदि हम परसेंटेज में बात करते हैं, क्योंकि अभी हमने आपको बताया था ये कितने परसेंट है हमारा, साठ परसेंट के इक्वल है। और यहाँ पे कितने परसेंट है, यानी कि कितने परसेंट की डिस्काउंट दी गई, पच्चीस परसेंट की डिस्काउंट। तो हमें यहाँ से क्या निकालना है, यानी कॉस्ट प्राइस हमारा कितना हो गया पाँच सौ, अब सेलिंग प्राइस कितनी होगी हमारी छः सौ। तो हमें इसका तो यहाँ पे अब रोल नहीं रहा कुछ भी, इन दोनों में देखेंगे पाँच सौ रुपये में खरीद कर छः सौ रुपये में बेच दी तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा, यहाँ पे कितने रुपये का लाभ हुआ हमारा, सौ रुपये का। परसेंटेज में निकालना तो प्रॉफिट परसेंट क्या हो जाएगा हमारा, प्रॉफिट परसेंट हमेशा किस चीज़ पे निकालते हैं हम, कॉस्ट प्राइस पर, यानी पाँच सौ सौ मल्टीप्लाई बाई सौ, दो जीरो से दो जीरो, पाँच से एक कट जाएगा कितनी बार, बीस परसेंट, बीस बार ही तो कटेगा, यानी कि जो हमें प्रॉफिट परसेंट कितना हुआ है बीस प्रतिशत का। ये तरीका हमने आपको बता दिया, लेकिन आपको इसको देख कर कुछ समझ नहीं आ रहा। हमने परसेंटेज में आपको बताया था कि ये ऐसा क्या होता है हमारा, ये हमारा सक्सेसिव तो है, इसको हम सक्सेसिव, जो हमारा सक्सेसिव यानी क्रमागत चेंज होता है वही तो है ये। उस तरीके से भी हम देखो आपको मैं बताता हूँ सक्सेसिव होता क्या है, एक बार और आपको याद करा दूंगा, समझो। जैसे सपोज दैट कोई वस्तु है, कोई वस्तु है उस पर हमने मान लिया ए प्रतिशत का लाभ हो गया ये, और बी प्रतिशत की हानि होगी, ठीक है जी। तो इस पे ओवरऑल हमें कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा, इस तरीके की तो हम वो निकालते थे। तो इसका क्या फॉर्मूला था हमारा सक्सेसिव का या क्रमागत चेंज का क्या फॉर्मूला था हमारा, A minus B minus A B upon hundred percent. इस तरीके से तो सक्सेसिव के लिए हमने आपको बताया था, यही तो सक्सेसिव होता है। या यदि आप इस तरीके से देख लो, मतलब किसी कोई वस्तु है उसका कॉस्ट प्राइस है सी पी और मेक प्राइस है एम पी और सेलिंग प्राइस हमने मान लिया एस पी। तो हमने इस पे मान लिया जो मार्कअप हुआ है कितने परसेंट का, यानी कि एम प्रतिशत का, और डिस्काउंट कितना दे दिया हमने डी परसेंट का। तो ओवरऑल हमें क्या निकालना है, यहाँ से हम क्या निकाल सकते थे, नेट परसेंटेज हम निकाल लेते हैं। तो कितने प्रतिशत का हमें, यानी कि नेट परसेंटेज कितना आ जाएगा हमारा, यानी प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, M minus D minus M into D upon hundred percent. ठीक है दोस्तों, यही तो होता है। ये हमारा क्या होगा, इस यानी कि जो पीछे हमने आपको बताया था उसको हम इस कंसेप्ट से कर सकते हैं। अब देखो आगे इस तरीके इस पे जो क्वेश्चन बनते हैं वो भी देखो आप, इसका मतलब स्क्रीनशॉट ले लो। ये हमारा क्रमागत चेंज होता है जिसको हम सक्सेसिव बोलते हैं।
अब देखो आगे हमने सपोज दैट कर लिया किसी कोई वस्तु है उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो पाँच सौ रुपये मान लिया हमने, कितना पाँच सौ। किसी वस्तु के कॉस्ट प्राइस पाँच सौ रुपये है और उसको साठ प्रतिशत साठ प्रतिशत पर मतलब सात प्रतिशत बढ़ाकर अंकित कर दिया जाता है, यानी कि इसको साठ परसेंट बढ़ाकर अंकित कर दिया एमपी। तो पाँच सौ का साठ परसेंट कितना होता है हमारा तीन सौ। अभी पीछे क्योंकि हमने आपको भैया बताया था करके, तो ये एमपी कितना हो जाएगा आठ सौ, और उस पर पच्चीस परसेंट का क्या दे दिया गया डिस्काउंट, यानी कि इसका जब पच्चीस परसेंट आठ सौ का पच्चीस परसेंट कितना होता है हमारा, यहाँ से इसको निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा ये हमारा सेलिंग प्राइस छः सौ रुपये। ठीक है, तो हमें क्या बताना ओवरऑल इसकी क्या बताना है, नेट परसेंटेज क्या होगा। तो अभी मैंने आपको पीछे बताया था क्या करना था हमें, यानी कि नेट परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे, जितने प्रतिशत का प्रॉफिट साठ माइनस पच्चीस माइनस साठ गुना पच्चीस बटे सौ, इस तरीके से हम इसको करेंगे, यानी पच्चीस चौका सौ और चार से काटेंगे पंद्रह, यानी कितना हो जाएगा साठ माइनस पच्चीस माइनस पंद्रह पच्चीस पंद्रह चालीस, उसमें से इसको घटा देंगे, ये क्या सब हमारा परसेंटेज में चल रहा है, कितना आ गया बीस प्रतिशत। जो ओवरऑल हमारा नेट प्रॉफिट हुआ है कितना हुआ है हमारा नेट PROFIT AND LOSS BY VIPIN SIR परसेंटेज में बीस प्रतिशत। ये हमारा सक्सेसिव के रूप में हमने कर लिया। इसको हम कैसे सक्सेसिव हमने रेशो के तरीके से भी आपको बताया था, तो कैसे करेंगे। अब देखो किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस कितना पाँच सौ, कितने प्रतिशत का लाभ हुआ है साठ परसेंट का मार्कअप हुआ है, यानी कि ये तो है साठ परसेंट, उसको बढ़ाकर अंकित, यानी साठ परसेंट क्या होता है हमारा, साठ परसेंट होता है हमारा तीन बटे पाँच। यहाँ से हम निकालेंगे, यहाँ से यदि मुझे सी पी और मैं एम पी का रेशो निकालूँ तो कितना आ जाएगा, यानी किसी वस्तु की कॉस्ट प्राइस कितनी है पाँच मान लिया हमने, कितनी फाइव, अनुपात में जाएंगे तो तीन का इस पे फायदा हो रहा है तो ये कितनी हो जाएगा बढ़ के मार्क प्राइस हमारा आठ। इसी प्रकार जब हम यहाँ पे जाएंगे एमपी और सेलिंग प्राइस पर, यानी कि मार्कअप कितना है आठ सौ और जाना कितना है, यानी कि कितने प्रतिशत प्रतिशत का हमें डिस्काउंट मिला है पच्चीस परसेंट, यानी पच्चीस परसेंट क्या होता है हमारा एक बटे चार, यानी किसी वस्तु का जो मार्क प्राइस यहाँ से क्या हो जाएगा, और डिस्काउंट मैंने आपको बताया था डिस्काउंट हम किस चीज़ पे निकालते हैं मार्क प्राइस पर, तो मार्क प्राइस यहाँ पे चार और एक का मतलब डिस्काउंट दे दिया तो कितने बच जाएंगे सेलिंग प्राइस तीन। तो यहाँ से हमारा मैंने इस तरीके से आपको ये भी समझाया था जो इस तरह की कंडीशन बनती है इसमें हम क्या इनिशियल और फाइनल वाले हमारा रेशो यानी कि एमपी से एमपी कट जाता है, यानी पहले वाले और अंत वाले का रेशो निकलता है, यानी कि यहाँ से सीपी और एसपी का हम रेशो निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा चार एकम चार और इसको भी काट दे चार दूनी आठ, यहाँ से यानी पाँच अनुपात दो तिया छः हो जाएगा।
दो तिया छः इन दोनों की मल्टीप्लाई, तो यहाँ से प्रॉफिट परसेंट निकालना तो कितने का फ़ायदा, पाँच की खरीद कर छः में बेच दी तो फ़ायदा कितने का हुआ है हमारा, एक का, कितने पर, पाँच पर, यानी प्रॉफिट परसेंट कितना आ जाएगा, एक बटे पाँच। एक बटे पाँच कितना होता है हमारा, अब प्रतिशत के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी कितना, बीस प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हमने आपको ये कंसेप्ट समझा दी है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे आपको पेपर, मतलब जब हम क्वेश्चन करेंगे इन सभी कंसेप्ट का यूज करेंगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ तक जो भी मैंने आपको ये समझाया है उनको आप प्रैक्टिस करना घर पर बैठकर इनकी दो दो तीन दिन बाद। आज हम यहीं पे समाप्त करते हैं, कल हम आपके साथ फिर मुलाकात करेंगे नए क्वेश्चनों को लेकर। ठीक है, जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।